हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल ss electrician पर। आज की वीडियो में हम सीखेंगे single speed motor में वायरों की पहचान। आपको समझाने के लिए यहाँ पर देख सकते हैं आप, बोर्ड पे हमने चार चित्र टोटल बनाए हुए हैं। इन चारों चित्रों से आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि कौन सा सिंगल स्पीड के मोटर से कितने वायर निकलते हैं और चार तार निकलते हैं या तीन तार निकलते हैं। तीन तार निकलते हैं तो कैसे निकलते हैं, चार तार निकलते हैं तो कैसे निकलते हैं और उसमें कैपेसिटर अलग से जोड़ के दो तार और एक्स्ट्रा क्यों निकाले जाते हैं, ये सारी कंफ्यूजन आपकी दूर हो जाएगी। तो जो भी विंडो एसी या फिर स्प्लिट एसी या फिर किसी भी कूलर वगैरह का काम करते हैं तो उनके लिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। वीडियो को लास्ट तक देखेंगे तभी आपको ये बात समझ में आएगी और लास्ट में हम एक ट्रिक भी बताएंगे आपको कि आप किस तरह से वायरों को देख के पहचान सकते हैं कि ये सिंगल स्पीड का मोटर है, डबल स्पीड का मोटर है या थ्री स्पीड का मोटर है। तो चलिए हम वीडियो को शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले हम पहला वाला चित्र है, इस पहले वाले चित्र से इस मोटर से चार तार निकले हैं। देखिए चार तार कैसे निकलते हैं, सबसे पहले मैं आपको ये समझा देता हूं। तो यहाँ पर देखिए कोई भी मोटर होता है उसमें दो वाइंडिंग होती है, एक रनिंग वाइंडिंग होती है, एक स्टार्टिंग वाइंडिंग होती है। तो अगर मान लीजिए कि हम उसमें रनिंग वाइंडिंग शुरू कर रहे हैं तो ये मान लीजिए हमारी रनिंग वाइंडिंग है, तो रनिंग वाइंडिंग को हमने यहाँ पे कर दिया। अगर रनिंग वाइंडिंग यहाँ पर कंप्लीट हो जाती है तो रनिंग वाइंडिंग कंप्लीट हो जाने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं आप एक वायर तो ये लास्ट वाला निकल जाएगा और एक वायर ये फर्स्ट वाला निकल जाएगा। तो कुल मिला के रनिंग वाइंडिंग से ही हमारे दो तार निकल जाते हैं, एक को हम आर वन बोल सकते हैं और एक को हम are to बोल सकते हैं। तो इस प्रकार से जब हम लोग मोटर वाइंडिंग करते हैं ना तो इससे दो तार निकालते हैं रनिंग से। तो उसके बाद हमारी जो दूसरी वाली बाइंडिंग होती है स्टार्टिंग वाइंडिंग, तो स्टार्टिंग वाइंडिंग को भी हम जब यहाँ से शुरू करते हैं तो यहाँ से शुरू करने के बाद हमारा जो अंत में लास्ट वाला छोर बचता है उसको भी हम बाहर निकाल देते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से हम एग्जाम्पल स्वरूप आपको समझा रहे हैं कि किस प्रकार से मोटर की वाइंडिंग अंदर से होती है। यहाँ पर देखिए जो दूसरी वाली वाइंडिंग है ये मान लीजिए कि हमारी स्टार्टिंग वाइंडिंग है, तो यहाँ पर देखिए एस वन हो गया और यहाँ पर मान लीजिए एस टू हो गया। तो इस तरह से रनिंग और स्टार्टिंग दोनों ही वाइंडिंग से दो दो तार निकलते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं दो तार रनिंग वाइंडिंग से निकल गए और दो तार स्टार्टिंग वाइंडिंग से निकल गए। तो जब दो तार रनिंग वाइंडिंग से दो तार स्टार्टिंग वाइंडिंग से निकलते हैं तो वो अगर चारों तारों को बाहर निकाल दिया जाए तो कुछ इस प्रकार से दृश्य दिखाई देता है जो हम पहले चित्र में आपको दिखाए हुए हैं। यहाँ पर देखिए जो दोनों तार हैं इसमें से चारों तारों में से दो तार रनिंग के हो सकते हैं, दो तार स्टार्टिंग के हो सकते हैं। अब यहाँ पर चार तार निकले हैं तो ये जरूरी नहीं है कि दो तार रनिंग के हों, दो तार स्टार्टिंग को हो, क्योंकि अब के जो कंपनी के मोटर आ रहे हैं उसमें से चार तार निकाला जा रहा है तो दो तारों में कैपेसिटर जोड़ा जा रहा है और दो तारों में सप्लाई दी जा रही है। तो इस चीज को कैसे आइडेंटिफाई करना है कि ये चारों तार आखिर किसके हैं, तो अगर ये चारों तारों को आपको चेक करना है तो आप मल्टीमीटर ले सकते हैं या फिर सीरीज बोर्ड ले सकते हैं। अगर आपके पास इस प्रकार का मल्टीमीटर है तो आप इन चारों तारों को बारी बारी से चेक कर सकते हैं। अगर आप ये सोच रहे हैं कि ये जो हमारा मोटर है इससे जो चार तार निकले हुए हैं वो चारों तारों में से दो रनिंग के तार होंगे और दो स्टार्टिंग के तार होंगे, तो इसको कैसे पहचानेंगे? देखिए, सबसे पहले आपको इस प्रकार का मल्टीमीटर लेना है और मल्टीमीटर को लगाना है कंटिन्यूटी मोड पर। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारा है कंटिन्यूटी मोड। हम थोड़ा आपको नज़दीक से दिखाने की कोशिश करें तो यहाँ पर देखिए कंटिन्यूटी मोड है और कंटिन्यूटी मोड पर लगा लेने के बाद ये जो दोनों हमारी प्रोब लगी हुई हैं, एक कॉमन पे लगी हुई है और एक वोल्टेज ओम और मिली एम्पियर पे लगी हुई है, मतलब कि एक नीचे लगी है एक ऊपर लगी है। इस प्रकार से आपको लगा लेना है और लगा लेने के बाद इन दोनों तारों को आपस में टच करा के देखना है क्या ये बीप की आवाज़ के साथ साथ जीरो रीडिंग हो जा रही है कि नहीं। तो यहाँ पर बिल्कुल आप देख सकते हैं जीरो रीडिंग हो गई। अब आपको करना क्या है, इसी से मोटर के चारों तारों को बारी बारी से चेक करना है। तो यहाँ पर देखिए एक तार पे हम लगा लेते हैं मल्टीमीटर की एक प्रोब। हम थोड़ा सा मार्कर यहाँ पे रख देते हैं, आपको समझाने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर देखिए मल्टीमीटर की एक प्रोब आपको यहाँ पे रख देना है और मल्टीमीटर की दूसरी प्रोब के द्वारा इन तीनों वायरों को बारी बारी से चेक करना है। एक बार इस पे चेक करना है, फिर इस पे चेक करना है, फिर इस पे चेक करना है। अगर मान लीजिए इन चारों तारों में से दो तार रनिंग के हैं, दो तार स्टार्टिंग के हैं, तो इस कंडीशन में किन्हीं दो तार पर रीडिंग आएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस कंडीशन में किन्हीं दो तार पे रीडिंग आएगी। तो जिन दो तार पे रीडिंग आएगी उस रीडिंग को हम नोट कर लेंगे। जैसे हम सपोज that मान के चलते हैं कि ये जो चारों तार निकले हैं इन चारों तारों को हम नाम दे देते हैं ए, बी और सी, डी। इस तरह से हम नाम दे देते हैं। और नाम देने के बाद यहाँ पर देखिए हमने किसको किसको चेक किया, ए और बी को चेक किया, तो यहाँ पर रीडिंग मान के चलते हैं कि हमको प्राप्त हो गई। तो ए प्लस बी को हमने चेक किया तो यहाँ पर रीडिंग हमको मिल गई 127, मान के चलते हैं 127 रीडिंग मिल जाती है। अब जब 127 रीडिंग ए और बी पे मिल जाती है, फिर उसके बाद आपको क्या करना है, सी और डी को चेक करना है। इस तरह से सी और डी को चेक करना है। जब हम सी और डी को चेक करेंगे उस टाइम भी अगर रीडिंग मिल जाती है हमको, तो यहाँ पर लिख देते हैं सी प्लस डी। यहाँ पर जो रीडिंग मिलती है उसको भी नोट करना है। मान के चलते हैं यहाँ पर एक रीडिंग प्राप्त हो गई। तो यहाँ पर ए और बी को हमने चेक किया तो एक रीडिंग मिली और सी और डी को जब हमने चेक किया तो एक रीडिंग मिली। तो इससे हमको क्या समझना चाहिए, इससे हमको ये समझना चाहिए कि ये जो मोटर से चार तार निकले हुए हैं इनमें से ए और बी वाला 127 रीडिंग आ रही है, सी और डी वाले में एक रीडिंग आ रही है। तो ए और बी वाले में जब 127 रीडिंग आ रही है तो ये रीडिंग कम है, सी और डी वाले में जब एक 45 रीडिंग आ रही है, ये रीडिंग ज़्यादा है। तो जो रीडिंग कम है वो दोनों वायर रनिंग वाइंडिंग के होंगे और जिसमें रीडिंग अधिक है वो दोनों वायर स्टार्टिंग वाइंडिंग के होंगे। तो इस प्रकार से आप समझ सकते हैं कि इसमें से जो चार तार निकले हैं, दो वायर रनिंग के हैं और दो वायर स्टार्टिंग के हैं। जिनमें रीडिंग कम आई वे दोनों वायर रनिंग के हैं और जिनमें रीडिंग ज़्यादा आई वे दोनों वायर स्टार्टिंग के हैं। अब यहाँ पर आपको ये भी देखने को मिल सकता है कि इन चारों तारों में से दो तार कैपेसिटर के हों और दो तार हमारे सप्लाई के हों, तो वो हम आगे आपको चित्रों में समझाएंगे। तो यहाँ पर आपको एक चीज़ समझ में आया होगा कि अगर मोटर से चार तार निकलते हैं, दो रनिंग के दो स्टार्टिंग के, तो आप इसको कुछ इस प्रकार से चेक कर सकते हैं। अगर मान लीजिए हमको इसमें सप्लाई देना है तो सप्लाई देने के लिए सबसे पहले इसमें कैपेसिटर लगाना पड़ेगा। कैपेसिटर कहाँ पे लगाना होगा तो हम आपको बता दें, तो यहाँ पर देखिए सी और डी वाले स्टार्टिंग के वायर हैं, ए और बी वाले रनिंग के वायर हैं। तो आपको क्या करना है, एक रनिंग का और एक स्टार्टिंग का वायर आपस में जोड़ के कॉमन बनाना है। क्या बनाना है? कॉमन बनाना है। इस तरह से कॉमन बना लेना है। कॉमन बनाने के बाद बचता है हमारा एक रनिंग वाला वायर और एक स्टार्टिंग वाला वायर। तो एक रनिंग और एक स्टार्टिंग वाले वायर को क्या करना है, कैपेसिटर में ज्वाइंट करना है, मतलब कैपेसिटर में जोड़ देना है। कैपेसिटर से आप जानते होंगे कि दो तार निकलते हैं, एक तार ये हो गया, एक तार ये हो गया। तो एक तार आपको कैपेसिटर के इस पॉइंट पे जोड़ना है और एक तार आपको कैपेसिटर के इस पॉइंट पर जोड़ना है। मतलब कि रनिंग का एक तार कैपेसिटर में जोड़ना है और स्टार्टिंग का एक तार कैपेसिटर में जोड़ना है। इस प्रकार से जोड़ने के बाद अब हमको इस मोटर में सप्लाई देना है। तो सप्लाई देने के लिए आपको क्या करना होगा हम आपको बता देते हैं। देखिए सप्लाई देने के लिए हमारे पास दो वायर होते हैं, फेज और न्यूट्रल के। तो फेज की सप्लाई को आपको दे देना है जहां पे हम रनिंग वाले बाइंडिंग का वायर कैपेसिटर में जोड़े होंगे वहां पे, और जो न्यूट्रल की सप्लाई होगी न्यूट्रल की सप्लाई को आपको दे देना है जो हमने रनिंग और स्टार्टिंग को आपस में मिला के कॉमन बनाया वहां पे दे देना है। तो इस प्रकार से आपकी सारी कंफ्यूजन दूर हो जाती है, कनेक्शन भी आपने सीख लिया। तो I hope आपको पहले चित्र के बारे में समझ में आया होगा जब हमारे मोटर से दो रनिंग के और दो स्टार्टिंग के तार निकलते हैं। ऐसा बहुत ही कम बार होता है, ऐसा ही बहुत कम बार देखने को मिलता है। जब हम अपने अपने हाथ से बाइंडिंग करते हैं तो इस तरह से निकालते हैं, लेकिन जब कंपनी से मोटर बन के आता है तो वो कंपनी इस तरह से नहीं देती है। वो कंपनी मोटर के अंदर ही कॉमन बना देती है और जब मोटर के अंदर कॉमन बना देती है तो उस मोटर से तीन वायर निकलते हैं। कुछ इस प्रकार से यहाँ पर आप देख सकते हैं, कुछ इस प्रकार से तीन वायर निकलते हैं। तीन वायर निकलने का मतलब हम आपको समझा देते हैं कि तीन वायर कैसे निकाले जाते हैं। यहाँ पर देखिए चार वायर थे तो हमको कॉमन बनाना पड़ा बाहर लाके, यानी कि चारों तारों में से एक रनिंग का एक स्टार्टिंग का तार आपस में जोड़ के कॉमन बनाना पड़ा।
यहाँ पर तीन तार हैं तो ये कंपनी अंदर से ही कॉमन बना चुकी है, तो अब हमको कॉमन बनाने की यहाँ पे ज़रूरत नहीं है, अब हमको कैपेसिटर लगा के सप्लाई देने की ज़रूरत है। अब यहाँ पर देख सकते हैं आप तीन तार हैं, तो तीन तारों को पहली बार पहचानना पड़ेगा आपको कि कौन सा इसमें कॉमन है, कौन सा रनिंग है, कौन सा स्टार्टिंग है। अगर हम कॉमन, रनिंग और स्टार्टिंग पहचान लें तो कॉमन पे हम न्यूट्रल की सप्लाई दे देंगे और रनिंग स्टार्टिंग पे कैपेसिटर जोड़ देंगे और फेज की सप्लाई हम रनिंग वाले वायर में दे देंगे। तो इस प्रकार से ये भी आइडेंटिफाई हो जाएगा और इसका भी कनेक्शन भी हो जाएगा। तो चलिए हम मल्टीमीटर से इसको चेक करना आपको बता देते हैं। यहाँ पर भी जो वायर तीनों निकले हुए हैं, इन तीनों वायरों को हम आइडेंटिफाई पहले कर लेते हैं। ये हो गया ए, ये हो गया बी और ये हो गया सी। यहाँ पर तीन वायर आपको दिखाई दे रहे हैं, ए, बी और सी। इसमें से एक कॉमन होगा, एक रनिंग होगा, एक स्टार्टिंग होगा। क्यों? क्योंकि जब मोटर की वाइंडिंग की जा रही थी उसमें रनिंग स्टार्टिंग वाइंडिंग जब दोनों हो गई तो मोटर के अंदर ही एक रनिंग को एक स्टार्टिंग को आपस में जोड़ के कॉमन बना लिया गया। तो एक वायर ये हो गया, एक वायर रनिंग वाला हो गया और एक वायर स्टार्टिंग वाला हो गया। तो इस प्रकार से आपको तीन वायर देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पर इस मोटर में ये चीजें दर्शाई गई हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ए बी सी है। तो पहले आपको मल्टीमीटर ले लेना है और मल्टीमीटर ले लेने के बाद आपको करना क्या है, इसको उसी मोड पे रखना है जिस मोड पे हमने उस मोटर को चेक किया, मतलब कि कंटिन्यूटी मोड पे। कंटिन्यूटी मोड पे ये हो जाने के बाद अब आपको ये दोनों प्रोब ले लेनी है और दोनों प्रोब से मोटर के तीनों वायरों को बारी-बारी से चेक करना है। इसमें बहुत लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि मोटर के तीनों वायरों को चेक कैसे करना है, इधर उधर घुमाते रह जाते हैं और पता नहीं चल पाता है कि कौन सा कॉमन है, कौन सा रनिंग है, कौन सा स्टार्टिंग है। तो सबसे पहले मैं आपको एक मेथड बताता हूं, आप उसको कॉपी पर नोट कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए, सबसे पहले जो दोनों प्रोब है ना, इन दोनों प्रोब को कहीं पर किसी भी एक वायर पे लगाना है। यहाँ पर देख सकते हैं हमने ब्लैक वाली प्रोब को ए पर लगा दिया। जब हमने ब्लैक वाली प्रोब को ए पर लगा दिया तो आपको यहाँ पर कॉपी पे नोट कर लेना है कि हम किस पे लगाए हैं, ए पर लगाए हैं। अगर आपके पास ये तीनों वायर हैं तो अलग-अलग कलर के वायर हो सकते हैं, तो आप यहाँ पर कलर नोट कर सकते हैं। वहाँ पर ए बी सी देखने को आपको नहीं मिलेगा। यहाँ पे आप कलर नोट कर सकते हैं कि कौन सा कलर है। मान लीजिए ब्लैक कलर, तो यहाँ पर लिख सकते हैं ब्लैक। उसके बाद यहाँ पर प्लस लिखेंगे और प्लस लिखने के बाद आप जिस कलर के वायर पर दूसरा प्रोब लगाएंगे तो उसको भी लिख लेना है। जैसे मान लीजिए हमने ब्लू पे लगा रहे हैं तो यहाँ पर लिख लेना है ब्लू। तो यहाँ पर तो हमारे पास बी है तो यहाँ पर बी लिख लेते हैं। और बी लिखने के बाद यहाँ पर जो भी रीडिंग आएगी, ए और बी पे हम लगाए हैं प्रोब, जो भी रीडिंग आएगी यहाँ पर हम नोट कर लेंगे। कैसे नोट करेंगे, यहाँ पर देखिए जो भी रीडिंग आएगी हम नोट कर लेंगे। मान के चलते हैं यहाँ पर रीडिंग हमारी आ गई 180, 180 रीडिंग मान के चलते हैं, 180 रीडिंग आ गई। जब ए और बी पर 180 रीडिंग आ गई, उसके बाद आपको क्या करना है, जो ब्लैक वाली प्रोब है इसको ए पर ही रहने देना है, मतलब कि एक प्रोब आपको ए पर ही रहने देना है और उसके बाद दूसरी प्रोब को बी पर से हटा के सी को चेक कर लेना है। अब यहाँ पे क्या लिखेंगे, ए और सी पे जब हम लगा रहे हैं ना, तो यहाँ पर लिखेंगे ए प्लस सी। क्या लिखेंगे, A plus C. A plus C लिखेंगे। उसके बाद जो भी रीडिंग प्राप्त होगी उस रीडिंग को नोट कर लेंगे। तो हमने जब ए प्लस सी पे लगाया तो रीडिंग हमारी मान के चलते हैं आ गई 140। इस तरह से रीडिंग हमारी आ जाती है। जब 140 रीडिंग आ गई, अब इसके बाद आपको करना क्या है, हमने ए पर रखकर बी और सी दोनों को चेक किया। यहाँ पर आप देख सकते हैं ए दो बार आया हुआ है ना, तो ए पर रखकर हमने बी और सी को दोनों को चेक किया। अब आपको कंफ्यूजन होती होगी कि अब हम दो दोनों प्रोब कहाँ पे लगाएं, तो अब आपको दोनों प्रोब वहीं पे लगाना है जो अक्षर सबसे कम बार आया हुआ है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ए दो बार आया हुआ है और बी और सी एक एक बार आया है। तो आपको कुछ नहीं करना है, मल्टीमीटर की प्रोब को बी और सी पे लगा देना है। तो यहाँ पर इस प्रकार से रखना है। तो यहाँ पर लिखेंगे हम B plus C, B plus C लिखेंगे और यहाँ पर जो भी रीडिंग हमको मिली होगी उस रीडिंग को हम नोट कर लेंगे। तो यहाँ पर हमको मान लीजिए रीडिंग मिल गई 60, इस तरह से रीडिंग हमको मिल गई 60। अब यहाँ पर आप बात को समझिए, ये जो रीडिंग नोट की गई है यह एक मानकर नोट की गई है। आप जब भी मोटर को चेक करेंगे तो वहाँ पर कुछ रीडिंग आएगी, उसको आप नोट कर सकते हैं अपने हिसाब से। तो यहाँ पर देखिए, मैं आपको समझाने के लिए यहाँ पर रीडिंग को नोट किया हूँ। तो अब यहाँ पर आपको कॉमन पहचानना है कि कॉमन इसमें से कौन सा वायर है, ए वायर है या बी वायर है या सी वायर है। यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको एक थ्योरी बता दूं, तो किसी भी मोटर में तीन तार अगर हैं तो उसमें से एक कॉमन होता है, एक रनिंग होता है, एक स्टार्टिंग होता है। तो कॉमन रनिंग स्टार्टिंग को पहचानने के लिए आप मल्टीमीटर से इस तरह से चेक करेंगे। इस तरह से चेक करने के बाद आपको बस यही देखना है कि जिन दो वायरों पर मान सबसे अधिक है, क्या देखना है, जिन दो वायरों पर मान सबसे अधिक है उन दोनों वायरों को छोड़कर बचा हुआ तीसरा वायर कॉमन का होगा। तो यहां पर देख सकते हैं आप 180 ए और बी का रीडिंग है, ए और बी पे रखने पे मान सबसे अधिक आ रहा है 180 और हमारे पास कितने वायर हैं, ए है, बी है और सी है। तो जब ए और बी पे सबसे अधिक रीडिंग आ गई तो ए और बी को छोड़कर बचा हुआ वायर सी कॉमन का होगा। तो सी क्या हो गया हमारा, कॉमन हो गया। आई होप आपको ये बातें समझ में आ रही होंगी। जिन दो वायरों पर रीडिंग सबसे अधिक आती है उन दोनों वायरों को छोड़कर बचा हुआ तीसरा वायर कॉमन का हो जाता है। तो यहाँ पर सी वाला वायर क्या हो गया, कॉमन हो गया। सी वाला वायर क्या हो गया, कॉमन हो गया। जब सी वाला वायर कॉमन हो गया तो ए और बी 100% रनिंग और स्टार्टिंग होंगे। अब रनिंग इसमें से कौन सा है, स्टार्टिंग कौन सा है, इसको पहचानने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, मल्टीमीटर की एक प्रोब को लगाना होगा सी पर, मतलब कॉमन पर। कॉमन पर लगाने के बाद आपको ए और बी को चेक करना है। जब हम ए और बी को चेक करेंगे तो ए पर रीडिंग कम अगर आती है तो ए वाला रनिंग होगा, बी पर रीडिंग अगर ज़्यादा आती है तो बी वाला स्टार्टिंग होगा। यहाँ पर समीकरण से भी स्पष्ट हो रहा है, यहाँ पर आप देख सकते हैं सी है ना, सी पर रखकर जब हमने ए को चेक किया तो 140 रीडिंग आई और सी पर रखकर जब हमने बी को चेक किया तो 60 रीडिंग आई। यहाँ पर आप देख सकते हैं सी के साथ बी की रीडिंग कम है, सी के साथ ए की रीडिंग ज़्यादा है, तो सी के साथ बी की रीडिंग कम होने के नाते क्या हुआ, बी वाला हमारा वायर रनिंग का हुआ और ए वाला वायर हमारा स्टार्टिंग का हुआ। तो यहाँ पर यह भी क्लियर हो गया कि आपको रनिंग स्टार्टिंग कैसे पहचानना है। कॉमन पहचानने के बाद मल्टीमीटर की एक प्रोब को कॉमन पे रख लेना है, उसके बाद दूसरी प्रोब के द्वारा मोटर के अन्य दोनों वायरों को बारी-बारी से चेक करना है। इस कंडीशन में जिस पे कम रीडिंग आती है वह रनिंग वाला वायर होगा और जिस पे अधिक रीडिंग आती है वह स्टार्टिंग वाला वायर होगा। तो आई होप आपको यहाँ पर क्लियर हो गया होगा। अब आपको करना ही क्या है, बस आपको कुछ नहीं करना है, रनिंग और स्टार्टिंग में कैपेसिटर जोड़ देना है। जो हमारा रनिंग और स्टार्टिंग वाला वायर प्राप्त हुआ है उसमें आपको कैपेसिटर जोड़ देना है। कैपेसिटर के दो वायर होते हैं, एक वायर को स्टार्टिंग में और एक वायर को रनिंग में जोड़ देना है। जोड़ने के बाद आपको न्यूट्रल और फेज की सप्लाई देना होता है। तो फेज की सप्लाई हम उसी तरह से रनिंग पे दे सकते हैं और उसके बाद न्यूट्रल की सप्लाई हम कहाँ पे दे देंगे, न्यूट्रल की सप्लाई हम कॉमन पे दे देंगे। यहाँ पर आपको एक कंफ्यूजन और भी क्रिएट होती होगी कि जो हम न्यूट्रल दे रहे हैं वो कॉमन पर ही क्यों दे रहे हैं, तो ऐसा कुछ भी नहीं है, आप कॉमन पर फेज भी दे सकते हैं, मतलब सप्लाई को आप इस तरह से भी कर सकते हैं, कॉमन पर फेज दे दीजिए और रनिंग पर न्यूट्रल दे दीजिए, तब भी हमारा मोटर उसी डायरेक्शन में चलेगा जिस डायरेक्शन में उसको चलना होगा। तो आई होप आपको ये बात समझ में आ गई होगी कि जब मोटर से तीन तार निकलते हैं तो उसमें से कॉमन रनिंग स्टार्टिंग होते हैं, उनको कुछ इस प्रकार से मल्टीमीटर द्वारा पहचाना जा सकता है। चलिए हम बढ़ते हैं तीसरे चित्र की तरफ। यहाँ पर देखिए जो ये वाला मोटर है, इस मोटर से भी तीन तार निकले हुए हैं। तीन तार क्यों निकले हुए हैं और यहाँ पर कैपेसिटर भी लगाया गया है, तो कैपेसिटर कहाँ पे जुड़ेगा, तो इस तरह से जैसे हमने इस मोटर में जोड़ा रनिंग और स्टार्टिंग पर कैपेसिटर को, उसी प्रकार से इसमें भी कैपेसिटर को जोड़ना है। बस आपको तीनों तारों को फाइंड करना है कि कॉमन रनिंग स्टार्टिंग कौन सा है। जब हमको कॉमन पता चल जाए तो कॉमन पे न्यूट्रल या फेज की सप्लाई दे देंगे। उसके बाद रनिंग और स्टार्टिंग का जो वायर होगा उसको हम कैपेसिटर में जोड़ देंगे और उसके रनिंग पे सप्लाई दूसरी वाली दे देंगे। यानी कि अगर हम कॉमन पे न्यूट्रल दिए हैं तो रनिंग पे फेज दे देंगे, अगर हम कॉमन पे फेज दिए हैं तो रनिंग पर न्यूट्रल दे देंगे। तो इस प्रकार से ये भी कंफ्यूजन आपकी दूर हो जाती है। तो पहचानना आपको इसी तरह से है जैसे हमने इस मोटर में पहचाना। तो आप मान लीजिए कि ये वाला हमारा तार रनिंग है, ये वाला स्टार्टिंग है और ये वाला कॉमन है।
तो रनिंग वाले तार को यहाँ पे जोड़ना है, स्टार्टिंग वाले तार को यहाँ पे जोड़ना है। अब इसके बाद न्यूट्रल फेज की सप्लाई देना है। तो यहाँ पर देखिए, मान लीजिए ये हो गया हमारा न्यूट्रल, कॉमन में चला गया, और फेज हमारा कहाँ चला जाएगा, रनिंग वाले तार में चला जाएगा। तो इस प्रकार से तीसरे चित्र के बारे में भी आप समझ गए होंगे। आई होप आपको ये सारी चीज़ें समझ में आ रही होंगी। तो चलिए हम बढ़ते हैं अगले चित्र की तरफ, जो हमारा चौथा वाला चित्र होता है। इसमें सबसे ज़्यादा लोग कंफ्यूज होते हैं कि दो तार तो कैपेसिटर के निकल गए, बाकी दो तार और किसके हैं, एक्स्ट्रा किसके वायर हैं। तो कॉमन रनिंग स्टार्टिंग होना चाहिए ना, लेकिन इसमें चार तार निकलते हैं। अब चार तार क्यों निकलते हैं इसके बारे में भी देख लेते हैं। यहाँ पर देखिए, जो चार तार निकले हुए हैं इसमें से दो तार कैपेसिटर के अलग से निकाल दिए जाते हैं और बाकी जो दो तार होते हैं वो सप्लाई के लिए होते हैं। अब आप कहेंगे कि इसमें से कॉमन कौन है, रनिंग कौन है, स्टार्टिंग कौन है। तो इसमें से सबसे पहली बात यह है कि आप इसको देखकर ही पहचान सकते हैं कि जो दोनों वायर कैपेसिटर के लिए निकाले गए हैं वे दोनों वायर रनिंग और स्टार्टिंग हैं। क्या है, वे दोनों वायर रनिंग और स्टार्टिंग है। और यहाँ पर दो वायर एक्स्ट्रा क्यों निकाले गए हैं हम इस चीज़ को भी समझा देते हैं। देखिए, किसी भी मोटर में दो वाइंडिंग होती है, एक रनिंग होती है, एक स्टार्टिंग होती है। कि आई मीन आपको यहाँ पर बात को समझा दे तो ये जो हमारा मोटर है इसमें स्टार्टिंग रनिंग रनिंग स्टार्टिंग, मतलब कि दो तार स्टार्टिंग के हैं, दो तार रनिंग के हैं। उसी तरह से हमने यहाँ पर मोटर में समझाने के लिए आपको बना दिया, एक रनिंग वायर है, एक स्टार्टिंग वायर है, एक रनिंग वायर है, एक स्टार्टिंग वायर है, मतलब कि दो तार रनिंग के, दो तार स्टार्टिंग के। अब आपको करना क्या होता है, मोटर के अंदर से ही ये सारी कैलकुलेशन होती है। यहाँ पर देखिए, जो हमारा एक रनिंग और स्टार्टिंग वाला वायर होता है उसको कहाँ पर जोड़ा जाता है, कैपेसिटर में जोड़ा जाता है। तो एक रनिंग का वायर और एक स्टार्टिंग का वायर कहाँ पे जोड़ दिया गया, कैपेसिटर के लिए निकाल दिया गया। यहाँ पर आप देख सकते हैं, आप बारीकी से समझिएगा इस चीज को, एक रनिंग का वायर, एक स्टार्टिंग का वायर यहाँ पर निकाल दिया गया, इसको कहाँ पे जोड़ दिया जाएगा, कैपेसिटर में जोड़ दिया जाएगा। बाकी बचा एक रनिंग का वायर और एक स्टार्टिंग का वायर। तो इसमें किया क्या जाता है इस चीज को आप समझिएगा। एक रनिंग का और एक स्टार्टिंग का वायर आपस में जोड़कर क्या बनाया जाता है, कॉमन बना दिया जाता है। तो कॉमन अंदर से ही बना दिया जाता है, वो ले जाके एक वायर में जोड़ दिया जाता है। तो ये हमारा जो ब्लैक वाला वायर दिख रहा है ये क्या हो गया, हमारा कॉमन हो गया। क्या हो गया, ये हो गया कॉमन और ये हो गया रनिंग स्टार्टिंग। फिर ये वाला वायर किस लिए है, तो ये वाला वायर कंपनी अलग से निकाल देती है सप्लाई देने के लिए, ताकि हमको सप्लाई कैपेसिटर के टर्मिनल पर न देनी पड़े। तो ये वायर इस तरह से डायरेक्टली जुड़ जाएगा हमारे कैपेसिटर में। और ये वाला वायर कौन सा वायर होता है तो हम आपको बता दें, तो ये वाला वायर अंदर से रनिंग वाले वायर से जुड़ा होता है। तो ये वाला वायर हमारा रनिंग हो गया, क्योंकि हमको सप्लाई जो न्यूट्रल की सप्लाई हम देंगे वो देंगे हम कॉमन पे, और जो हम फेज की सप्लाई देंगे वो हम देंगे कैपेसिटर के रनिंग वाले पॉइंट पे। लेकिन कंपनी ने क्या किया, एक वायर और बाहर से निकाल दिया ताकि आप सप्लाई यहाँ पे न देकर ये सप्लाई डायरेक्ट हम इस वायर में दे सकें। इस तरह से जो हमारा चार तार वाला मोटर होता है उसके साथ कैपेसिटर के तार अलग से निकले होते हैं। तो ये जो दोनों तार होते हैं ये सप्लाई के निकले होते हैं। इनमें से आप किसी में भी न्यूट्रल, किसी में भी फेज दे सकते हैं, ये मोटर हमारा रन करने लगेगा। तो आई होप आपको यहाँ पर चारों चित्र के बारे में समझ में आया होगा, तीन तार क्यों निकलते हैं, चार तार क्यों निकलते हैं, कैपेसिटर का तार अलग से निकालने के बाद दो तार और क्यों निकलते हैं, ये सारी कंफ्यूजन आपकी दूर हो गई होगी। अब हम आपको वीडियो के शुरू में बताए थे कि आपको ये बताएंगे कि हम सिंगल स्पीड के मोटर को और थ्री स्पीड के मोटर को कैसे पहचानेंगे कि कौन सा सिंगल स्पीड का मोटर है, कौन सा थ्री स्पीड का मोटर है। तो इसके बारे में हम आपको बता दें तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि जो हमारा सिंगल स्पीड का मोटर होगा उससे कम से कम वायर निकले होंगे और जो हमारा थ्री स्पीड का मोटर होगा उससे ज़्यादा से ज़्यादा वायर निकले होंगे। जो हमारा थ्री स्पीड का मोटर होता है उसमें से पाँच वायर या छः वायर निकाले जा सकते हैं और जो हमारा सिंगल स्पीड का मोटर होगा उसमें से मैक्सिमम चार वायर ही निकाले जा सकते हैं, उसमें से भी दो वायर कैपेसिटर के होंगे। आई होप आप यहाँ पर आपकी कंफ्यूजन दूर हो गई होगी, थ्री स्पीड के मोटर से कितने वायर निकलते हैं और सिंगल स्पीड के मोटर से कितने वायर निकलते हैं और उनको कैसे पहचाना जाएगा। तो इस वीडियो से आपको बहुत सारा कुछ सीखने को मिला है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको आने वाली सभी इंटरेस्टिंग वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।